आदर्णिय उप्राष्ट पती जी, आदर्णिय स्पीकर महोदय, मंच पर विराजमान, सभी वरिष्ट महानुभाव, और 140 करोड देश्वासियों के प्रतिनीधी, सभी मानिय सांसत्गान। आपको और देश्वासियों को गणेश्च चतुर्थी की अनेक अनेक शुक्ताम लाएं। आज नए संसद भवन में हम सब मिल करके नए भविष्ट का स्री गणेश करने जा रहे हैं। आज हम यहां विक्सीद भारत का संकल्प दोहराना, फिर एक बार संकल्ब बद्ध होना और उसको परिपूर्ण करने के लिए जी जान से जुटने के इरादे से नए भवन की तरप्रस्थान कर रहे हैं। सम्मानिय सभाग्र, यह भवन और उसमें भी ए सेंटरल हॉल, एक प्रकार से हमारी भावनाओं से भरा हुआ है। हमें भावुग भी करता है और हमें हमारे करतव्य के लिए प्रेरित भी करता है। आज हादी के पूर्व यह खन एक प्रकार से लाइब्रेरि के रुप में इस्तिमाल होता था। लेकिन बाद में सम्विधान सभागी बैठके यहाँ शुरू हुई और उन सम्विधान सभागी बैठकों के द्वारा गहन चर्चा विचाना करकर के हमारा सम्विधान यहीं पर आकार लिया। यहीं पर 1947 में अंग्रेजी हकुमत ने सत्ता हस्तांत्र किया। उस प्रक्रिया का भी साक्षी हमारा यह सेंटर हॉल है। इसी सेंटर हॉल में भारत के तिरंगे को अपनाया गया। हमारे राष्ट्रगान को अपनाया गया। और एतिहासिक अउसरों पर आजहती के बाद भी सभी सर्वकारों के दर्मियान अनेक अउसर आये। जब दोनों सदनों ने मिलकर के यहां पर भारत के भागे को घरने के पर विचार किया। सहमती बनाई और निर्डे भी किये। 1952 के बाद दुनिया के करीब 41 राष्टा देख्षोने इस सेंट्रल हॉल में हमारे सभी मान्य संसदों को संबोधित किया है। हमारे राष्टपती महवदयों के द्वारा 86 बार यहां संबोधन किया गया है। बीते साथ दसकों में जो भी साथी इन जिम्मेवारियों से गुजरे हैं। जिम्मेवारियों को समाली हैं। अनेक कानूनों, अनेक संसोधन और अनेक सुधारों का हिस्सा रहे हैं। अभी तक लोगसभा और राजसभा ने मिलकर करीब करीब 4000 से दिक कानून पास किये हैं। और कभी ज़रुवत पड़ी तो जोइंट शैसन के माध्यम से भी कानून पारिद करने की दिशा में रनदिती बनानी पड़ी। और उसके तहद भी दहेज रोगठाम कानून हो। बैंकिंग सर्विस कमिशन बील हो। आतंग से लड़ने के लिए कानून हो। यह संयूत्त सत्र में पास किये गए हैं। इसी ग्रह में पास किये गए। इसी संसद में मुस्लिम बहन बेटियों को न्याय की जो प्रतिक्षा थी। शाह बानों केस के कारण कुछ उल्टी पाटी पर चल गई थी। इसी सदन ने हमारी उस गलतियों को ठीक किया। और तीन तलाग विरुद कानून हम सब ने मिलकर के पारित किया। संसद्य बिते वर्षों में ट्रांसजेंडर को न्याय देने वाले कानूनों का भी निर्मान कुछ इसके माध्यम से हम ट्रांसजेंडर के पती सद्भाव और सम्मान के भाव के साथ उनको नोकरी, शिक्षा, स्वास, बागी जो सुविधाये हैं एक गरीमा के साथ प्राप्त कर सके इसकी दिशा में हम आगे बढ़े हैं। हम सभी ने मिलकर हमारे दिव्यांग जनों के लिए भी उनकी जरुनतों को देखते हुए, उनके एश्पिरेशन को देखते हुए, ऐसे कानूनों के निर्मान किया, जो उनके लिए उजवल भविश्की गारंटी बन रहे हैं। आर्टिकल 370 हटाने से लेकर विश्य ऐसा रहां, जो सायद ही कोई दसक ऐसा होगा, कि चर्चा न हुई हो, चिंता न हुई हो, और मांग न हुई हो, आक्रोश भी वेक्त हुआ, सभाग्रा में भी हुआ, सभाग्रा के बाहर भी हुआ, लेकिन हम सब का सोभाग है, कि हमें सदन में आर्टिकल 370 से मुक्ति पाने का, अलगावाद, आतंकवाद के खिलाब लड़ाई लंडे का एक बड़ा महत्तम कदम, और इसे महत्तम काम में, मानिय सांसदों की, सांसद की, बहुत बड़ी भूमी का है, जम्मु कश्मीर में, इसी सदन में निर्मित हुआ सांविधान, हमारे पुर्वजों ने दिया हुआ वो, महामुल्य दस्तावेज, जम्मु कश्मीर में लागू करते हैं, तो इसे मिट्टी को प्रणाम करने का मन तर, आज जम्मु और किश्मीर, शांति और विकास के रास्ते पर चलने के लिए, प्रतिबद्ध हुआ है, और नए उमंग, नए उत्सा, नए संकल्ब के साथ, जम्मु कश्मीर के लोग, आगे बढ़ने का कोई मोकाब छोड़ना नहीं चाहते हैं, यह दिखाता है कि संसद के सदस्चों ने मिल करके, संसद के भवन में, कितने महत्प्रपुन काम किये हैं, माने संसद गन, लाल किले से मैंने कहा था, यही समय हैं, सही समय हैं, एक के बाद एक घटनाओं के तरफ हम नजर करेंगे, हर घटना इस बात का गवा दे रही हैं, कि यहां आज भारत एक नई चेतना के साथ पुनर जागरत हो चुका है, भारत नई उर्जा से भर चुका है, और यही चेतना है, यूर्जा, इस देश के कोटी कोटी जनों के सपनों को संकल्प में परिवर्तित कर सकती हैं, और संकल्प को परिशम की पराकाष्ठा करकर के सिद्धी तक पहुचा सकती हैं, यह हम देख सकती हैं, और मेरा भी स्वास है, देश जिस दिशा में चल पड़ा है, इच्छित परिणाम अवश्य प्राप्त होंगे, हम गती जीतरी तेज करेंगे, परिणाम उतने जल्दी मिलेंगे, आज भारत पांचवी अर्थ वह उस्थापर पहुचा है, लेकिन पहले तीन में पहुचने के संकल्प के साथ बढ़ रहा हूँ, और मैं एक जिस्थान पर बैठा हूँ, जो जानकारिया प्राप्त होती है, उसके आधार पर, विश्व के गर्मान ये लोगों से बात्चीत करता हूँ, उसके आधार पर, मैं बड़े विश्वाद से कह रहा हूँ, हम में से कुछ लोगों की निराशा हो सकती है, लिकिन दुनिया अस्वस्त है कि भारत टॉप थ्री में पहुंचे के रहेगा। भारत का बैंकिंग सेक्टर आज अपनी मजबूती के कारण से, फिर एक बार, दुनिया में सकारात्मक चर्चा का केंदर बना हुआ है। भारत का गवर्नेंट्स का मोडल, UPI, डिजिटल स्टेक। मैं इस G20 में भी देख रहा था, मैंने बाली में भी देखा। टकनोलोजी की दुनिया को लेकर के भारत का नवजवान जिस प्रकार से आगे बढ़ रहा है। पूरे बिश्व के लिए कवतुग भी है, आकर्षन भी है और स्विकृति भी है। हम सब उस ऐसे कालखन में हैं मैं कहूंगा हम लोग एक भाग्यवान लोग हैं। ऐसी भाग्यवान समय में हमें कुछ दाईत्म निभाने का अउसर आया है। और हमारा सबसे वड़ा भाग्य है कि आज इंजियन एस्परेशन्स उस उंचाई पर हैं जो शायत पिछले हजार साल में नहीं रहे होंगे। गुलामी के जंजिरों ने उसके एस्परेशन्स को दबोच के रखा था। उसकी भावनाओं को तहस नहस कर दिया था। आज आज भारत में अपने सपने संजो रहा था। शुनोतियों से जूज रहा था। लेकिन मिलकर क्या जहां पहुचे हैं। अब वहां वो रुकना नहीं चाहता हैं। वो एस्परेशनल सुसाइटी के साथ नए लक्ष घणना चाहता है। जब एस्परेशन सुसाइटी सपने संजोते ही हो। संकल्प लेकर के निकल पड़ी हो। तब पुराने कानूनों से मुक्ति पाकर, नए कानूनों का निर्मान करके, उजवल भविश्य के लिए एक मार्ग प्रसस्त करने का दाईत्वा, हम सभी साउसदों का सभिशेस होता है। संसद में बढ़ने वाला हर कानून, संसद में होने वाली हर चर्चा, संसद से जाने वाला हर संकेत, इंडियन एस्पिरेशन को बढ़ावा देने के लिए ही होना चाहिए, यह हम सब की भावना भी हैं, कर्तब्य भी हैं, और एक एक देशवासी की हमसे अपेच्छा भी हैं। हम जो भी रिफॉर्म करें, उसके मून में इंडियन एस्पिरेशन सबसे सरवोच्पद पर होना चाहिए, प्रात्विक्ता पर होना चाहिए। लेकिन मैं बहुत सोच समझ करके कहना चाहता हूं। क्या कभी छोटे कहनवास पर कोई बड़ा चित्र बना सकता है क्या। जैसे छोटे कहनवास पर बड़ा चित्र नहीं बन सकता, वैसे हम भी अगर हमारे सोचने के कहनवास को बड़ा नहीं कर सकते, तो भव्य भारत का चित्र भी हम नहीं अंकित कर सकते। 75 साल का हमारे पास अनुभव है। हमारे पुरवजों ने जो कुछ भी रास्ते बनाएं उससे हमने सीखा है। हमारे पास एक बहुत बड़ी विरासत है। इस विरासत के साथ अगर हमारे सपने हमारे संकल पर जुड़ जाए। हमारा सोचने का दाइरा बदल जाए, हमारा कैनबास बड़ा हो जाए। तो हम भी उस भव्य भारत के चित्र को अंकित कर सकते हैं। उस तश्वीर का खाका खीच सकते हैं। उसमें रंग भरने का काम हम भी कर सकते हैं। और आने वाली पीडी को वो भव्य दिव्य मा भारती के हम उनको सुप्रत कर सकते हैं। हम वृतकाल के 25 वर्सों में भारत को अब बड़े कैनबास पर काम करना ही होगा। अब हमारे लिए छोटी छोटी चीजों में उलजना वो वक्त चला गया है। हमें आत्मनिर भर भारत बनाने के लक्ष को सबसे पहले परिपूर्ण करना चाहिए। और हम से शुरुवात होती है। हर नागरिक से शुरुवात होती है। और आज दुनिया में भी एक समय ऐसा था। कि लोग मुझे कहते थे हमारे बड़े बड़े बुद्धी जीवी और अर्थसात्री लिखते थे कि मोदी आत्मनिर भर की बात करता है, तो अर्मटिलेटरिजम की सामने चुनोती तो बन नहीं जायेगा। ग्लोबल एकोनोमिक के जमाने में चीक तो नहीं होगा। लेकिन पांच साल के भीतर भीतर देखा, दुनिया भारत के आत्मनिर भर मोडेल की चर्चा करने लगे। और कौन हिंदुस्तानी नहीं चाहेगा। कि डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर भर हो। एनर्जी सेक्टर के में हम आर्थ आत्मनिर भर हो। एडिबल होई। चाहिए इस देश को आत्मनिर भर नहीं होना चाहिए। क्रिशी प्रधान देश हम कहते हैं। खाने का तेल। क्या अब देश बाहर से लाएगा। बहुत समय की मांग है कि हमें आत्मनिर भर भारत को संकल्प को पुरा करना। उसमें दल आड़े नहीं आते हैं। सिर्फ दिल चाहिए देश के लिए चाहिए। हमें अब मैनिफेक्ट्रिंग सेक्टर बें दुनिया में सर्वस्ष्ट बनने की दिशा में ही कदम रखने होंगे। और मैंने एक बरलाल के लिए से कहा था। जीरो डिफेक्ट, जीरो एफेक्ट। हमारे प्रोडक्ट में कोई डिफेक्ट नहों। हमारी प्रक्रिया में परियावरण पर कोई इफेक्ट नहों। ऐसा जीरो डिफेक्ट, जीरो इफेक्ट वाला। हमें धुनिया के सामने manufacturing शेत्र में जाना हो हमारे designer हमारे यहां निर्माण होरी designs हमारे software हमारे agriculture products हमारे हस्त सिल्प हर शेत्र में अब हमें वैश्विक माप दंडों को पार करने के इरादे से ही चलना चाहिए तब जाकर के विश्व के अंदर हम अपना जंडा फैरा सकते मेरे गाउं में मेरा सबसे अच्छा हमाल हो इतनी बात नहीं चलेगी मेरे राज में मेरा सबसे अच्छा product नहीं चलेगा मेरे देश में मेरा सबसे अच्छा product नहीं चलेगा दुनिया में मेरा प्रोड़क्ट सबसे अच्छा होगा ये भाम होने पैदा हमारी उनिवर्सिटी दुनिया के अंदर टॉप रेंकिंग में आएं अब इसमें हमें पीछे नहीं रहना है हमारे सिख्षा जगत को नई नेशनल एजुकेशन पालिसी मिली है एक खुलापन है सर्व स्विकृत बरी है उसके सहारे अब हमें चलन पना है और दुनिया के टॉप पोस उनिवर्सिटी में अभी जब G20 में विश्व के मेमान आए तो मैंने नालंदा की एक तश्वीर रखी दिवा और जो मैं दुनिया को लेकों को कहता था पंदरा सो साल पहले मेरे देश में दुनिया के उत्तम से उत्तम उनिवर्सिटी हुआ करती थी तो उनकों सुनते ही रह जाते थे लेकिन हमें उसे प्रेणा लेनी है पर प्राप्त तो अभी करके रहना है ये हमारा संकल पहुणा है आज हमारे देश का नवजवान खेल जगत के अंदर दुनिया में हमारी पहचान बना रहा है टीर टू टीर थ्री सिटी से गाistant गरीब परिवारों से गाउं से देश के नवजवान देश की बैटे बैटियां आज खेलकुद के जीवन में हमारा नाम रोशन कर रही है लेकिन देश चाहता है और देश का संकल्प होना चाहिए कि अब खेलकुद के हर पोडियम पे हमारा तिरंगा भी लहराता होगा हमें अब पूरा दल पूरा हमारा दिमाग क्वालिटी पर फोकस करना ही होगा ताकि हम वीश्व की आश आप एक शाहों के नुकूल और भारत के सामान ने मानवी के जीवन में भी क्वालिटी आफ लाइप के प्रती जो एस्प्रेशन बड़ा है उसको हम एड्रेस कर पाएं और जैसे मैंने कहां हम भागवान हैं हम उस समय काम कर रहे हैं जब समाज अपने आप एक एश्प्रेशन सुसाइटी है हमार और भी एक भाग्य है कि हम उस समय हैं जब हिंदुस्तान युवा देश है हम दुनिया में सबसे ज़्यादा जन आबादी वालत देश बने ही हैं लेकिन सबसे बड़ी आबादी उसमें भी सबसे युवा ये पहली बार हुआ है जिस देश के पास ये युवा शक्ति हो युवा सामर्त हो तब हमें उसकी टालेंट पे भरोसा है हमें उसकी संकल पर शक्ति पे भरोसा है उसकी साहस में भरोसा है और इसलिए हम चाहते हैं कि दुनिया में भारत का युवा अग्रिम पंग्ति में नजलाना चाहिए बोस्थिती पैदा हो निशाए आज पुरे दुनिया को स्कील मैंट पावर की बहुत बड़ी ज़रूरत है और भारत बीश्व की इस आवश्शक्ता की पूर्ति के लिए अपने आपको सज्ज कर सकता है और उन आवश्शक्ताओं को पूरी करकरके दुनिया में अपनी एक जगा भी बना सकता है और इसलिए विश्वक में उनकी आवश्शक्ता के लिए किस प्रकार के मैन पावर की जरूरत है किस प्रकार के उनको human resource की जरूरत है उस skill mapping का काम भी चल रहा है और उस chemical skill mapping के अनुसार भारत के अंदर skill development के तरह में बल दे रहे हैं और जितना जादा हम skill development पर बल देंगे भारत के नव जवानों का सामर्द वीश्व में अपना डंका बजाने में कोई कमी ने रखेगा और हिंदुस्तानी जहां गया है उसने अच्छाई की छाप छोड़ी है कुछ कर गुजरनी की छाप छोड़ी है ये सामर्थ हमारे अंदर पहले से पड़ा हुआ है और हमारे पहले जो लोग गये हुए उन्होंने इस से चबी भी बना के रखी हुए आपने देखा हुए पिछली दिनों करीब डेड़ सो नर्सिंग कॉलेज एक साथ खुलने का निर्णे किया पूरे दुनिया में बहुत बड़ी रिक्वार्मेंट है नर्सिंग की हमारी बेटिया हमारे बेटे उस खेत्र में दुनिया पर पहुंच सकते हैं पूरे वीश्व की जरूरत है और यह तो मानुता का काम है जिसमें हम पीशे नहीं रहेंगे आज मेडिकल कॉलेजिस का इतना ब्यापक रूसे निर्वान देश की आवश्रक्ता तो पूरी करनी ही करनी हैं दुनिया की आवश्रक्ताओं में भी योगदान दे सकते हैं कहने का तात्पर यही है हर छोटी चीज पर बारिकी से ध्यान देते हुए उस पर अपना ध्यान क इंद्रित करते हुए हमें आगे बढ़ना है हमें भविष्य के लिए सही समय पर सही फैसली भी लेने होते है हम फैसलों को टाल नहीं सकते हैं नुक्षान के गणा भागित के अंदर अपने आपको बंधी नहीं बना सकते हैं हमें तो देश के एस्पिरेशन के लिए हिम्मत के साथ नहीं निर्णे करने होते हैं आज सोलर पावर के सभल मूवमेंट हमारी भावी पीडी के लिए एनर्जी क्राइसिस से मुक्ति की दे रहा है आज मिशन हाइड्रोजन आने वाले दिनों में जो एन्वार्मेंट की चिंता है जो टेक्नोलोजी में बढ़लाव आ रहा है उसके समाधान का रास्ता देने का सामर्त रखती है आज हमारा सेमी कंड़क्टर जिस प्रकार से जीवन चलाने में हमारे रदय की और सेमी कंड़क्टर उसके लिए बहुत अनिवार यह हैं उस दिशा में हम आगे जाकर के एलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्टर में कोई रुकावट ना आए और जीवन कहीं अटक न जाए उसलिए बहुत बड़ी मात्रा में हम काम कर रहे हैं जल जीवन मिशन हर जिले में 75 अमर सरवर हमारी भावी पीडी को हमारे बच्चे बच्चे उनको कभी पानी के बिना तरश्णा न पड़े इसकी चिंता हम आज कर रहे हैं विश्व के बाजार में हमारा हर व्यापार कारोबार पहुंचे कॉम्पिटिटिव ताकत के साथ खड़ा रहे लॉजिस्टिक सिस्टिम को और अधीक कम खर्च वाला बनाना एफिजन बनाना वो दीशा में हम बहुत नीतिया ले करके चल रहे हैं आज समय की मांग है कि भारत का एक ऐसा भारत के हम निर्मान करे नॉलेज इनोवेशन यह समय की मांग है और दुनिया में हमें अग्रीम पंक्ति में जाने का रास्ता भी है और इसलिए पिछले हमने समय नेश्टलर एजूकेशन पॉलिसार के साथ तेक्नॉलोजी के बढ़ावे के लिए हमने रीसर्च और इनोवेशना का एक कानून भी पारिद किया है ताकि हमारे देश के नौजवानों को इस इनोवेशन के और चंद्रियान तीन की सबलता के बाद देश के नौजवानों के मन में विज्ञान की तरफ आकरशन बढ़ रहा है हमें मोका घवाना नहीं है हमारी युवापीडी को हमने रीसर्क और इनोवेशन के लिए पूरे अवसर देने है और इस इकोसिस्टिम को बनाने के लिए हमने एक उजवल भविश के निर्मान की नीव रखी है आदा इन्य बंदुगां सामाजिक न्यान यह हमारी पहली शर्ट है बिना सामाजिक न्याय बिना संतुलन बिना समभाव बिना समत्व हम इच्छित प्रणामों को घर के भीतर प्राप्त नहीं कर सकते लेकिन सामाजिक न्याय की चर्चा बहुत सीमित बनके रह गई हमें उसको व्यापक रुपने देखना होगा हम किसी गरीब को कोई सुविधा दें किसी समाज में दबे कुचली व्यक्ति को कोई सुविधा दें वो तो सामाजिक न्याय की प्रक्या है लेकिन उसके घर तक पक्की सड़क बन जाए न वो भी सामाजिक न्याय के लिए उसको मजबूती देती है उसके गर्तिय नद्दीक में बच्चों के लिए अगर स्कूल खुल जाए तो वो भी उसको सामाजिक न्याय की मजबूती देती है उसको बिना खर्च अगर आरोग्य में सवय के जरूत पड़े वो मिलें तब जाकर कर के सामाजी ग्नाय के मजबूती मिलती है और इसलिए जिस प्रकारते समाज विवस्ता में सामाजी ग्नाय के आवश्णता है अब देश का कोई हिस्सा पीछे रह जाए अब इक्सित रह जाए ये भी सामाजी विन्याय के खिलाब है दुर्भाग से ते देश का पुर्वी इलाका भारत का पुर्वी भाग जो समुरुद्धी से भरा हुआ है लेकिन वहाँ के नव जोवानों को रोजगार के लिए दुसरे इलाके में जाना पूट रहा है ये स्थिति हमें बदलनी है हमारे देश के उस पूर्वी भाव को इलाका को समुरुद्ध बना करके सामाजी विन्याय की मजबूती भी हमने देगी असंतुलित विकास शरीर कितना भी स्वस्त क्यों न हो लेकिन एक उंगली को भी अगल लक्मा मान गया है तो सरीर स्वस्त नहीं माना जाता है भारत कितना ही समुरुद हो लेकिन कोई अंक उसका दुरबल रह जाए तो भारत समरुद्धी में पीशे हैं मानना पड़ेगा और इसलिए हम सरवांगिन विकास के पक्ष में सामाजिक न्याय की उसे उंचाई को प्राप्त करने के पक्ष में दिसा में हमें आगे बढ़ना है चाहे पूरी भी भारत हो चाहे नौर्थ इस्थो हमें उन चीजों को प्राप्त करना और उससे लिए जो ननीती कितनी सफल हुई है सो हंड्रेड एस्प्रेशनल डिस्टिक पर विशेस काम किया नवजवान अपसरों को लगाया गया एक स्ट्रेजी बनाई गई अज दुनिया उस मोडेल की चर्था कर रही है और आज हंड्रेड डिस्टिक दे एवरेज से भी उपर जा रहे है और इस सफलता को देख करके सामाजिक नाएकि इस भावना को मजबूत करते हुए सो डिस्टिक में से आगे बढ़ करके जमिनी स्थर पर ले जाने के लिए 500 ब्लोक तक उनको एस्प्रेशनल डिस्टिक ब्लोक के नाति आइडेंटिवाय कर कि उसको मजबूती कर देने का काम चल रहा है और मुझे विश्वास है कि एस्प्रेशनल ब्लोक है वो एक विकास का नया मोडल बनने वाले हैं वो एक प्रकार से देश के विकास के एक नया उर्जा केंदर बनने की संभावना रखते हैं और उस दिशा में भी हम आगे बढ़ रहे हैं मनिये सांसदगर्ण आज विश्व की नजर भारत पर है शित्य उद्ध के समय हमारी पहचान कुट निर्पेक्ष देश के रुप में रही उस समय की जो जरूरत थी उसके जो लाब होने थे उस समय से हम गुजरे हैं लेकिन अब भारत का स्थान कुछ और बना है और इसलिए उस समय गुट निर्पेक्ष की अवस्था आवश्यक होगी आज हम उस नीती को लेकर के चल रहे हैं जिस नीती को अगर हमें पहचान रहा है तो विश्व मित्र के रूप में हम आगे बढ़ रहे हैं हम दुनिया से मित्रता कर रहे हैं दुनिया हमारे में मित्र खोज रही है ये शायद विश्व में एक भारत ने और दुरी नहीं हो सके उतनी निकरता उस रास्ते पर चल करके भी हम अपनी विश्व मित्र के रूप में भाव आज सभलता पुरवक आगे बढ़ा रहे हैं और मुझे लगता है कि इसका लाप आज भारत को हो रहा है भारत आज दुनिया के लिए एक स्टेबल सप्लाइचेन के रुप में उभर रहा है और आज विश्व की ये दिरुवत है और उस आवश्यक्ता की पूरती करने का काम जी ट्वेंटी में भारत ग्लोबल साउट के आवाज बन करके हो रहा है ये बीश जी ट्वेंटी समीट में जो बीश बोया गया है मेरे देशवासी आने वाले समय देखेंगे कि वो ऐसा वटवरुक्ष बनने वाला है विश्वास का ऐसा वटवरुक्ष बनने वाला है जिसकी साया में आने वाली पीडियां सदियों तक एक गर्व के साथ अपना सीधा तान करके खड़ी रहेगी ये मुझे विश्वास है इस G20 में एक बहुत बड़ा काम हमने किया है Biofuel Alliance का हम विश्व के नेतुरुत्व करते रहें दिशा दे रहें और विश्व को Biofuel Alliance में दुनिये के सभी देश देखते ही देखते उसके सदस्तिता ले रहे थे और एक बहुत बड़ा अंदोलन खड़ा होने जा रहा है और जिसका नेतुरुत्व यह हमारा भारत कर रहा है छोटे छोटे महादवीप उनके साथ भी आर्थिक कोरिडोर बनाने के दिशा में हमने बड़ी मजबूतिके साथ कदम उठाए है आदेनी मंदुगान आदेनी उप्राश्पति जी आदेनी स्पीकर महदवी आज हम यहां से बिदाई लेकर के नए भवन में जा रहे हैं संसत के नए भवन में बैठने वाले और यह शूब है गणेश चतुर्थी के दिन बैठ रहे हैं लेकिन बैए एक आप दोनों महनुभावों को एक प्रांसना कर रहा हूं एक विचार आपके सामने रख रहा हूं मैं आशा करता हूं कि आप दोनों मिल करके उस विचार पर जहां भी जरुवत पड़े मन्थन करके कुछ निर्णे अवस्थ करिए और मेरी प्रांतना है मेरा सुजाव है कि अब हम जब नए सदन में जा रहें तब इसकी गरिमा कभी भी कम नहीं होनी चाहिए इसे सिर्फ पुरानी प्रांलामेंट कहकर के छोड़ दें ऐसा नहीं होना चाहिए और इसलिए मेरी प्रांतना है कि भविश्य में अगर आप सहमेती दे दोनों महावन भाव तो इसको सम्विधान सदन के रुप में जाना जाए ताकि ये हमेशा हमासे रक्स के लिए हमारी जीवन प्रेणा बननी रहेगी और जब सम्विधान सदन कहेंगे तब उन महापुर्षों का याद भी उसके साथ जुड़ जाएगी जो कभी सम्विधान सभा में यहां बैठा करते थे गणमान ये महापुर्ष बैठा करते थे और इसलिए भावी पीडी को ये तोफा भी देने का आफसर हमें जाने नहीं देना चाहिए मैं फिर एक बार इस पवित्र भूमी को प्रणाम करता हूँ यहां पर जो तफस्या हुई है जन कल्यान के लिए संकल्प हुए है इसको परिपूर्ण करने के लिए साथ दसक से भी अधिक समस्ते जो पुर्शार्थ हुआ है उन सब को प्रणाम करते हुए मैं मरिवानी को विराम देता हूँ और नए सदन के लिए आप सब को शुब कामना ही देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद